हेलो एवरीवन, मेरा नाम Shivani है, मैं लाइब्रेरी की मेंबर हूँ। मैंने पिछले साल यानी 2022 में अपनी ट्वेल्थ कंप्लीट की। फिर मैंने सी एग्ज़ाम दिया कॉलेज में एडमिशन पाने के लिए। मेरे लिए सी का फॉर्म भरना बहुत मुश्किल था, पर मुझे लाइब्रेरी से काफ़ी मदद मिली। मेरा नाम कमला नेहरू कॉलेज में आया पहले लिस्ट पर। पर मेरा ओबीसी सर्टिफिकेट रिन्यू ना होने के कारण मेरा एडमिशन कैंसिल हो गया और मैं आगे as a general category consider की गई। मैंने अपना ओबीसी सर्टिफिकेट रिन्यू करवा लिया था, फिर भी मुझे कोई ऑप्शन नहीं मिल रहा था जिससे मैं अपना रिन्यूड सर्टिफिकेट सबमिट कर पाऊँ और मुझे एक ओबीसी कैंडिडेट कंसीडर किया जाए। मैं इस इशू को लेके नॉर्थ कैंपस और साउथ कैंपस गई और वहाँ पे हमने बात की, पर वो लोग बिल्कुल मदद नहीं करना चाहते थे, बल्कि वो खुश थे हमें इस एजुकेशन सिस्टम से एक्सक्लूड करके। मुझे और मेरे जैसे और बच्चों को जो सेम इशू के लिए आए थे, वो लोग रिजर्वेशन के सख्त खिलाफ थे और ख़ुद पे काफ़ी गर्व महसूस कर रहे थे इस पूरे सिस्टम को नाकामयाब बनाने में। आखिर मेरा एडमिशन हुआ कमला नेहरू कॉलेज में, वो भी ओबीसी सीट में। मेरे साथ टीसीएलपी थी, मैं अकेली नहीं थी इस लड़ाई में। पर बहुत सारे बच्चे S C S T O B C students को एक्सक्लूड किया जाता है, जिनके पास ऑर्गेनाइजेशन का सपोर्ट नहीं होता, उन्हें अकेला करके इस सिस्टम से बाहर किया जाता है। किसी ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ने से ये स्ट्रगल हमारे अकेले का नहीं रह जाता और हम काफ़ी ताकत से लड़ सकते हैं इस अन्याय के ख़िलाफ़। मेरे साथ टीसीएलपी थी और अब लाइब्रेरी में एक ऐसी कमेटी बनाई जा रही है जिससे हम और ताकत से इस अन्याय के ख़िलाफ़ लड़ पाएँ।
अभी हमने Shivani से सुना कि कैसे S C, S T, O B C students को पढ़ाई से बाहर रखा जाता है। इसी तरह हम एक और स्टूडेंट की कहानी सुनेंगे, Rohith Vemula की, जो हैदराबाद यूनिवर्सिटी के एक 26 साल के छात्र थे। वो दलित थे। वो अपने कॉलेज के अंबेडकर स्टूडेंट एसोसिएशन का हिस्सा थे और वहाँ दलित स्टूडेंट्स के लिए और जातिवाद के खिलाफ अक्सर प्रदर्शन किया करते थे, जिसके चलते उन्हें अपने कॉलेज हॉस्टल से निष्कासित किया गया, उनकी फेलोशिप भी रोकी गई और उन्हें चार और स्टूडेंट्स के साथ हॉस्टल से निकाला गया। इसके खिलाफ उन्होंने अपने कुछ साथियों के साथ कॉलेज में ही प्रोटेस्ट किया। जिस जगह पर वे प्रोटेस्ट कर रहे थे उसका नाम उन्होंने वेलीवाड़ा रखा, जिसका मतलब तेलुगु भाषा में है एक दलित बस्ती। इन सब के चलते 17 जनवरी 2016 में उनकी मौत हुई, जिसका कारण था आत्महत्या। आत्महत्या से पहले उन्होंने एक आखिरी खत लिखा, जिसे अब हम साथ में पढ़ेंगे।
गुड मॉर्निंग। आप जब ये पत्र पढ़ रहे होंगे तब मैं नहीं होऊँगा, मुझ पर नाराज़ मत होना। मैं जानता हूँ कि आप में से कई लोगों को मेरी परवाह थी, आप लोग मुझसे प्यार करते थे और आपने मेरा बहुत ख्याल भी रखा। मुझे किसी से कोई शिकायत नहीं है, मुझे हमेशा से खुद से ही समस्या रही है। मैं अपनी आत्मा और अपनी देह के बीच की खाई को बढ़ता हुआ महसूस करता रहा हूँ। मैं एक दानव बन गया हूँ। मैं हमेशा एक लेखक बनना चाहता था, साइंस पर लिखने वाला, कार्ल सागन की तरह, लेकिन अंत में मैं केवल ये पत्र लिख पा रहा हूँ। मुझे विज्ञान से प्यार था, सितारों से प्यार था, प्रकृति से प्यार था, लेकिन मैंने लोगों से प्यार किया और ये नहीं जान पाया कि वो कब के प्रकृति को तलाक दे चुके हैं। हमारी भावनाएँ दोयम दर्जे की हो गई हैं, हमारा प्रेम बनावटी है, हमारी मान्यताएँ झूठी हैं, हमारी मौलिकता वेद है, बस कृत्रिम कला के ज़रिए। ये बेहद कठिन हो गया है कि हम प्रेम करें और दुखी ना हों। एक आदमी की कीमत उसकी तत्कालिक पहचान और नज़दीकी संभावना तक सीमित कर दी गई है, एक वोट तक। आदमी एक आंकड़ा बनकर रह गया है, एक वस्तु मात्र। कभी भी एक आदमी को उसके दिमाग से नहीं आंका गया। एक ऐसी चीज़ जो स्टार डस्ट से बनी थी, हर क्षेत्र में, अध्ययन में, गलियों में, राजनीति में, मरने में और जीने में। मैं पहली बार इस तरह का पत्र लिख रहा हूँ। पहली बार मैं आखिरी पत्र लिख रहा हूँ। मुझे माफ़ करना अगर इसका कोई मतलब ना बनने दो। हो सकता है कि मैं गलत हूँ अब तक दुनिया को समझने में, प्रेम, दर्द, जीवन और मृत्यु को समझने में। ऐसी कोई हड़बड़ी भी नहीं थी, लेकिन मैं हमेशा जल्दी में था, बेचैन था एक जीवन शुरू करने के लिए। इस पूरे समय में मेरे जैसे लोगों के लिए जीवन अभिशाप ही रहा। मेरा जन्म एक भयंकर हादसा था। मैं अपने बचपन के अकेलेपन से कभी उभर नहीं पाया। बचपन में मुझे किसी का प्यार नहीं मिला। इस क्षण मैं आहत नहीं हूँ, मैं दुखी नहीं हूँ, मैं बस खाली हूँ। मुझे अपनी भी चिंता नहीं है, ये न्याय नहीं है, यही कारण है कि मैं ऐसा कर रहा हूँ। लोग मुझे कायर करार देंगे, स्वार्थी भी, मूर्ख भी, जब मैं चला जाऊँगा। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता लोग मुझे क्या कहेंगे। मैं मरने की बात की कहानियों, भूत प्रेत में यकीन नहीं करता। अगर अगर किसी चीज़ पर मेरा यकीन है तो वो ये कि मैं सितारों तक यात्रा कर पाऊँगा और जान पाऊँगा कि दूसरी दुनिया कैसी है। आप जो मेरा पत्र पढ़ रहे हैं, अगर कुछ कर सकते हैं तो मुझे अपनी सात महीने की फेलोशिप मिलनी बाकी है, एक लाख पचहत्तर हज़ार रुपये। कृपया ये सुनिश्चित कर दें कि ये पैसे मेरे परिवार को मिल जाएं।
मुझे राम जी को चालीस हज़ार रुपये देने थे। उन्होंने कभी पैसे वापस नहीं मांगे, लेकिन प्लीज़ फेलोशिप के पैसे से राम जी को पैसे दे दें। मैं चाहूँगा कि मेरी शव यात्रा शांति से और चुपचाप हो। लोग ऐसा व्यवहार करें कि मैं आया था और चला गया। मेरे लिए आंसू ना बहाए जाएं। आप जान जाएं कि मैं मरकर खुश हूँ जीने से अधिक। छाया से सितारों तक। उम्मा अन्ना, ये काम आपके कमरे में करने के लिए माफ़ी चाहता हूँ। अंबेडकर स्टूडेंट एसोसिएशन परिवार, आप सबको निराश करने के लिए माफ़ी। आप सबने मुझे बहुत प्यार किया। सबको भविष्य की शुभकामनाएं। आखिरी बार जय भीम। मैं औपचारिकताएं लिखना भूल गया। खुद को मारने के मेरे इस कृत्य के लिए कोई जिम्मेदार नहीं है। किसी ने मुझे ऐसा करने के लिए भड़काया नहीं, ना तो अपने कृत्य से और ना ही अपने शब्दों से। ये मेरा फैसला है और मैं इसके लिए जिम्मेदार हूँ। मेरे जाने के बाद मेरे दोस्तों और दुश्मनों को परेशान ना किया जाए। हमने Shivani और Rohith Vemula दोनों से सुना कैसे एस सी, एस टी और ओबीसी कम्युनिटीज़ को अपने पढ़ने के हक से बाहर रखा जाता है। इस पूरे पोस्ट को सुनकर मैं चाहूँगा कि हम सब जाने से पहले एक सवाल सोचें कि हमारे समाज में जातिवाद की समस्या ही Rohith Vemula की मौत का कारण है। मेरा नाम Sumit है। आप ये पोस्ट दुनिया सबकी पर सुन रहे थे। ऐसे और पोस्ट दुनिया सबकी पर आते रहे।